दोस्तों आज के इस वीडियो हम बात करेंगे IOTX coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में। करेंटली इसकी प्राइस की बात करें तो zero point zero five three USDT से ऊपर देखने को मिल रही है। एक अच्छा खासा मूवमेंट इसकी प्राइस में नीचे की तरफ देखने को मिला है। कल से अभी तक ऑलमोस्ट ट्वेल्व परसेंट से ज़्यादा का डंप देखने को मिला है। एक अच्छा खासा डाउन ट्रेंड है, एक अच्छा खासा यहाँ पर रिट्रेसमेंट इसकी प्राइस में देखने को मिला है और एक अच्छा खासा डिस्काउंट के अंदर ये कॉइन आपको अभी देखने को मिल रहा है। तो जो जो लोग इस कॉइन के अंदर एंट्री देख रहे हैं, जो लोग इस कॉइन में एंट्री लेना चाहते हैं, उनके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, उनके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट कौन से हो सकते हैं, आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स कौन से हो सकते हैं। अगर आप यहाँ पर एंट्री लेते हैं तो कहाँ तक इसकी प्राइस जा सकती है, as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज़ पर नज़रें बनाए रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करें इस वीडियो के अंदर। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का इथेरियम साइन अप बोनस और आप अपने दोस्तों को रेफर करके पर रेफरल थ्री हंड्रेड रुपीज़ का शिबा इनु टोकन अर्न कर सकते हैं। यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में, यहाँ से डाउनलोड करेंगे तभी आपको साइन अप बोनस देखने को मिलेगा। करेंटली zero point zero five three five पर ट्रेड कर रहा है। डेली क्लोजिंग के अंदर देखें तो लगातार डाउन ट्रेंड, प्रीवियस यहाँ पर एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला था, इलेवन ऑलमोस्ट इलेवन फाइव नाइन वाला एरिया टच किया था, वहाँ से फिर लगातार डाउन ट्रेंड ऑलमोस्ट वहाँ से सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट के अंदर ये कॉइन देखने को मिला है। प्रीवियसली डिप, एक अच्छी डिप थी यहाँ पर सिक्स नाइन सिक्स सिक्स तक गया था, लेकिन करेंटली अगर बात करें तो प्रीवियस पाँच छः दिन पहले इसने वो जो सपोर्ट एरिया था ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स फाइव वाला एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया था, यहाँ पर इसको सपोर्ट देखने को मिल रहा था और प्रीवियसली यहाँ से बाउंस बैक देखने को मिला था। यहाँ पर भी इसने अच्छा होल्ड किया, लेकिन यहाँ से इसने ब्रेक कर दिया इस सपोर्ट एरिया को। उससे पहले के टाइम फ्रेम में भी अगर बात करें तो उससे पहले वाले टाइम फ्रेम में ऑलमोस्ट जनवरी के टाइम फ्रेम में भी इसको सपोर्ट होल्ड किया था। उसके बाद जो डिप थी आ, मार्च में भी इसको होल्ड किया था इसने, इसी एरिया से इसको हर बार बाउंस बैक देखने को मिला था और यहाँ पर भी ऑलमोस्ट इसी एरिया पर ये आ, होल्ड किए हुआ था। यहाँ से भी एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें देखने को मिला था। बात करें ऑलमोस्ट ये नवंबर के मंथ की अगर बात करें तो वहाँ पर भी एक अच्छा बाउंस बैक हमें देखने को मिला था। तो ओवरऑल वहाँ से प्रीवियस पिछले छः सात महीने का एक अच्छा लो बनाया है इसने, एक अच्छे लो के अंदर है और यहाँ पर अगर आप एंट्री नहीं लेंगे तो ये बहुत बड़ी मिस्टेक रहेगी। अगर आप एंट्री देख रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर एंट्री लेना कंपलसरी है, प्राइस यहाँ से भी नीचे जा सकती है, ऐसा कुछ नहीं कह सकते कि बहुत ज़्यादा मार्केट जो है बहुत ज़्यादा अनसर्टेन है। प्राइस थर्टी सिक्स थाउजेंड USDT से नीचे है बीटीसी अभी करेंटली, जो कि एक डेंजर जोन है बीटीसी के लिए।
यहाँ अगर सस्टेन नहीं कर पाता है तो फिर हम बहुत ज़्यादा यहाँ पर टाइम लग सकता है रिकवरी में। लेकिन वो लोग, वो उन लोगों के लिए रहेगा जिन लोगों ने ऊपर की तरफ बाय किया है, जिन लोगों ने यहाँ पर बाय किया होगा या फिर यहाँ पर बाय किया होगा, उन लोगों का यहाँ पर रिकवरी में टाइम लगेगा। अगर आप यहाँ पर करेंटली बाय करते हैं तो यहाँ से प्राइस थोड़ा बहुत नीचे जाती है, उसके लिए हमें प्रॉपर रोड मैप है, प्रॉपर स्ट्रेटजी है, उस वो हम भी वो एंट्री पॉइंट्स में आपको बताऊंगा और प्रॉपर स्ट्रेटजी है उसको फॉलो करेंगे तो आपको यहाँ पर लॉस परसेंटेज बहुत ही कम हो जाएगा। यहाँ पर दो चार दिन स्टेबल रहेगा या नीचे गई प्राइस वापस ऊपर बाउंस बैक देखने को मिलेगा और हमें टाइम टाइम पे प्रॉफिट भी बुक करते रहना है। करेंटली 0.0533 पर ट्रेड कर रहा है, यहाँ पर आप एंट्री ले सकते हैं 5 सेंट से ऊपर, five three zero, zero point zero five three zero पर ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर आप फर्स्ट, फर्स्ट एंट्री लें 50% पार्ट से, 50% या 60% भी यहाँ पर लगा सकते हैं जो आपको ठीक लगे, लेकिन 60 से ज़्यादा आपको नहीं लगाना, बाकी 40% और नीचे के लिए रखना है। प्राइस नीचे कराती है तो हमें वहाँ पर बाय करना है, क्योंकि अगर आप इस टाइप से बाय कर लेते हैं ऊपर की तरफ ही तो फिर आपके पास नीचे के नीचे अगर प्राइस आती है, अगर और भी कुछ चीज़ें बिगड़ती है तो उसके लिए फंड रहना चाहिए। जैसे मान लीजिए प्रीवियसली, अ, ये वाले जो टेक्निकल, अ, चीज़ें देखकर यहाँ पर बाई किया हुआ 6.5 एक सपोर्ट एरिया था, यहाँ से बाउंस बैक एक्सपेक्टेड था, तो 6.5 पर आपने बाई किया, बहुत अच्छी बात है। जिन लोगों ने बाई किया होगा बहुत अच्छी बात है, एक अच्छी डिप थी वो भी। लेकिन 6.5 पर ही आप पूरा फंड अगर डाल देते तो ये आपका थोड़ी सी मिस्टेक रहेगी। आपको फंड जिन लोगों ने 50% या 60% स्ट्रेटजी से बाय किया होगा उनके पास फंड होगा अभी, और इस डिप में भी उनके पास बाय करने के लिए फंड होगा। तो इस टाइप से हमें यहाँ पर बाय करना है 50% या 60% से 530 पर। उसके बाद करंट जो सपोर्ट एरिया है zero point zero five four, five four वाले एरिया पर ही ये ऑलमोस्ट ट्रेड कर रहा है। अब या ये सब आज ये सपोर्ट एरिया होल्ड करता है नहीं करता, देखिए आज की जो क्लोजिंग हुई थी वो 5.4 से ऊपर ही हुई थी, ऑलमोस्ट उस एरिया पर हुई थी। तो इस सपोर्ट एरिया को अगर ये होल्ड करता है तो आज की डेली क्लोजिंग में, और अगर आज की डेली क्लोजिंग इससे नीचे होती है, 5 के राउंड में होती है, तो zero point zero four nine zero zero पर हमें सेकंड एंट्री लेनी है 20% पार्ट से। अगर फर्स्ट एंट्री आप 50 से लेते हैं तो सेकंड एंट्री आपको 30% से लेनी है। फर्स्ट एंट्री आप 60% से लेते हैं तो सेकंड एंट्री आपको 20% पार्ट से लेनी है। 60 और 20 80% हो गया आपका। और भी कुछ चीज़ें अगर बिगड़ती है और 5.4 वाला ये सपोर्ट एरिया ब्रेक कर देता है और नीचे प्राइस आई जाती है तो उससे नीचे 0.046 वाला सपोर्ट एरिया है, है इसके लिए, और अगर वहाँ तक ट्राई करता फिर उस सपोर्ट एरिया पर 0.046 पर आपको थर्ड एंट्री लेनी है बाकी 20% पार्ट से। ये तीन एरियाज़ है जहाँ पर आपको एंट्री लेनी है। ये एंट्री पॉइंट्स हैं, इनसे हट के आपको एंट्री नहीं लेनी है। जल्दीबाजी नहीं करनी कि प्राइस यहाँ से ऊपर जा रही है हम तो ऊपर बाई कर लेते हैं यहीं पर, यहाँ से नीचे नहीं जाएगी, इस टाइप की चीज़ें प्रॉपर स्ट्रेटजी फॉलो करनी। बाकी यहाँ से जैसे ही बाउंस बैक होगा five four current resistance area, इसके बाद zero point zero six five वाला जो रेजिस्टेंस एरिया ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जोन है और ये इसको प्रीवियस लिस्ट ने अच्छा खासा होल्ड किया था। अब अगर ये यहाँ इसको ट्राई करता है तो उसको एक हार्डली रिजेक्शन देखने को मिलेगा यहाँ से, और जैसे ये ब्रेक होगा तो इसको सपोर्ट मेंटेन करेगा। उसके बाद zero point zero seven eight वाला जो एरिया ये इसको नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया फेस करने को मिलेगा। तो जो लोग एज अ ट्रेडर एंट्री लेते हैं उनके लिए zero point zero seven five seven two से लेके सेवन फाइव फर्स्ट टारगेट रहेगा। वहाँ पर अपना फिफ्टी परसेंट पार्ट सेल आउट करें ऑलमोस्ट सेवन टू पर, सेवन, सेवन सेंट से जैसे ऊपर प्राइस जाती है आप अपना फिफ्टी परसेंट पार्ट सेल आउट करें और प्रॉफिट बुक करें। यहाँ पर आपको प्रॉफिट बुक करना है इस एरिया पर, इस एरिया पर, क्योंकि यहाँ पर भी हार्डली रिजेक्शन देखने को मिलेगा। सेवन सेंट पर आप अपना फिफ्टी परसेंट पार्ट सेल आउट करें, प्रॉफिट बुक करें। चाहे तो पूरा ही सेल आउट कर दें अगर रिस्क नहीं लेना चाहते हैं आप, या फिर फिफ्टी परसेंट पार्ट सेल आउट करें, फिफ्टी परसेंट के लिए zero point zero seven five से लेके सेवन एट के लिए आप वेट कर सकते हैं। और जो लोग शॉर्ट टर्म में देख रहे हैं वो ऑलमोस्ट टेन सेंट अपना टारगेट रखें। टेन सेंट जैसी प्राइस पहुंचती है, टाइम पीरियड इंपॉर्टेंट नहीं है, टेन सेंट प्राइस पहुंची, टेन सेंट पर सेल आउट करें। लॉन्ग टर्म में देख रहे हैं, लॉन्ग टर्म में भी ये कॉइन आपको अच्छा प्रॉफिट देकर जाएगा। ऑलमोस्ट आप थर्टी सेंट से लेकर थर्टी फाइव सेंट तक इसकी प्राइस वन ईयर में देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई financial advice नहीं दे रहा है, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस से है ताकि आपको थोड़ा सा ओवरऑल कॉइन और Cryptocurrency से रिलेटेड प्रॉपर नॉलेज हो सके, तो प्रॉपर स्ट्रेटजी आपको पता चल सके। बाकी खुद की रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से बाय और सेल करें। यहाँ पर हमको financial advice नहीं दे रहा है, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस से है। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस टाइप के वीडियोस आपको रेगुलर बेसिस पर मिलते रहें। Thank you.